Hello everyone, Welcome to PharmaRox YouTube channel, PharmaRox के YouTube education channel में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में study करेंगे केरे फिल टेबलेट के बारे में तो हम सिखेंगे ये टेबलेट के basic ये उसके बारे में के कौन से अलग-अलग medical conditions के इंदर ये tablet को use किया जाते है साथ ही जानें कि उसके daily dose के बारे में उसके working के बारे में और side effect, warning and contraindications की detail study करेंगे आज के lecture के अंदर तो detail review करेंगे हम carry pill tablet का तो शुरू करते हैं आज का lecture और सीखते हैं उसके बारे में detail में तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRox, thank you for being PharmaRox family updated रही है फार्मा नेलिच के साथ एक्सेस कर सकते study material test series and disease and medicines related course PharmaRox के अब उपर कि जहाँ पे सिखे दवायों के basic use के बारे में उनके dose, side effect, warning and contraindication सरल बासा में एक साल तक वो भी affordable price में तो अभी download कर लेजे application PharmaRox और एक्सेस करिए disease and medicines related course, तो आप contact कर सकते हैं 901631-2020 नमबर पर या फिर application डाउनलोड करें Google Play Store पर से या फिर app store से link आपको description box में मिल जाएगी तो आप समझते हैं कैरीफिल टैबलेट के बारे में तो यह ऐसा class का medication की जो हम कहते है nutritional supplements के category में आते हैं और यह एक herbal medication है कि जो आपको बहुत सारे health benefits देते हैं और इसके अंदर हम देखें तो कैरी का papaya के leaf extract है मतलब कि जो पपीता होता है उसके जो leaf का extract जो है वो यह tablet के अंदर present है और basically यह जो tablet है वो platelet counts को improve करने के लिए उनको बढ़ाने के लिए यह medication यूज की जाती है तो अब मैं समझाता हूँ आपको कैरी का papaya के बारे में तो कैरी का papaya जो हम जानते कि जो एक पपीता है तो यहाँ पे पपीता का प्लांट देख सकते तो उसके जो leaf होते है उसके extract निक प्लाविनर्स वगरा जो है वो प्रेजन्ट होते है जो एक प्रॉपर medicinal activity प्रोवाइड करते है तो यह जो medication वो especially जो उसका जो leaf का जो juice होता है और उसमें से जो extract निकाले जाते है वो especially और डेंग्यू फीवर के दोरान जो platelets count कम हो जाते है तो उसको improve करने के लिए यूज कि पैकिंग देख से थे कि जिसके अंदर लिखा है कि एक आयरुविदिक medicine है कि यहाँ पे लिखा है कि आयरुविदिक proprietary medicine यहाँ पे लिखा है और साथ में लिखा है कि film coated tablet है और एक film coated tablet के अंदर जो leaf के जो extract है वो around 1100 mg जितने रहेंगे फिर marketed by लिखा है यहाँ पे कि माइक्र prolapse limited और storage condition लिखे कि store करना है आपको cool and dry place से और proper protect करना है sunlight से refrigerator में उसको कभी न रखे और बच्चों से दूर रखने कि यहाँ पे proper एक advice दी गई है तो यहाँ पे आप देख सकते कि proper 15 tablets जो है वो दी जाती है यह एक blister के अंदर तो एक blister के अंदर जो वो टोटल 15 tablet रहती है किया होता है tablets के उपर कि जिससे moisture वगेरा से यह tablet को prevent कर सके strength रहेगी 1100 mg और यह आयरुविदिक medicine है फिर उसके properties के बारे में हम जाने तो carry pill tablet के पास antibacterial properties है anti-tumor properties भी है immunomodulatory property है उसके पास antioxidant है platelet counts को improve कर सकता है blood sugar को reduce कर सकता है और protein को breakdown करेगा जिसके करन digestion में भी यह help करता है तो यह सभी benefits and properties carry pill tablet के अंदर present है और यह specially मिलता है जो हमने जो भी बात की कि जो carry का papaya की जो leaf होते है उसका extract निकाला जाते है और उसके अंदर यह सभी medicinal benefits प्रेजंट होते है तो यह सभी medicinal benefits आपको मिलते है कि जब यह आप यह medication को use कर दे तो उसके basic use के बारे में हम समझ ले तो digestive disorders जो होते है कि पाचन तंदर से जुड़ी जो कु प्रेज़ेगी फिर low platelet count की जिसके अंदर हम कहते है कि जो platelets कम हो जाते तो platelets बढ़ाने की दवा के नाम से यह काफी famous है कि डेंग्यू है या फिर chicken गुनिया के अंदर कि जब chicken गुनिया होता है किसी को डेंग्यू का बुखार होता है तो उस वक्त प्लेटलेट जो कम हो ज सकते हैं फिर दूसरी medical condition हम देखे तो जो chicken गुनिया के जो symptom से उसको भी यह medication जो हो कम करता है तो यह एक उसके benefits use कहे जाएंगे फिर prevent भी करता है और treat करता है cell damage की जब हमारे cell होते है जो body के वो कुछ विमार्यों के करन समझे कि damage होते है तो उनको repair करेगा उसको treat करेगा और damage को prevent करेगी यह medication और साथ हो साच जो type 2 diabetes के जो patient होते है उनकी अंदर blood sugar level को कम करने का भी यह काम करेगे तो यह अलग-अलग medical conditions में आप उसको use कर सकते हैं आगी जान लेते हैं उसके dose के बारे में के carry pill tablet का dose क्या होता है तो एक tablet आप ले सकते है 3 times a day मतलब कि prescription रहेगा उसका 1 111 तो यहाँ पी देखो doses लिखा है कि 1 tablet 3 times a day और as directed by the physician तो usually जो उसका हम dose देखे तो दिन में जो हो आप 3 tablet खा सकते हैं और एक tablet आप लेंगे हर 8 गंटे पे तो टोटल 24 hours के अंदर आप जो हो 3 tablet लेंगे तो maximum 3 tablet लेजिए per day और ideal कूर्स के हम बात करें तो 5 दिन का रहेगा तो 15 जितनी टैबलेट आप यूज करें के मतलब कि जो इसके blister में जो 15 टैबलेट डी जाती है वो आप 5 दिन तक जो हो खाते हैं और 3 टैबलेट आपको हर दिन लेती है हो लेनी होती है हर 8 गंटे पे तो ये खास उसके dose के बारे में आप जान लीजिए त तो इससे ज्यादा dose में कभी भी यूज ना करें, maximum 3 टैबलेट यूज करें और जरूरत इतनी ज्यादा ना हो तो आप जो दिन में 2 टैबलेट भी खा सकते हैं, but ideal dose उसका रहता है कि 3 टैबलेट आप maximum खा सकते हैं एक दिन में और हर टैबलेट के बीच में 8 गंटे का जो व हो सकता है, आपको मतलब कि जी में चल सकता है, ये टैबलेट लेने के बाद, वामिटिंग हो सकते हैं, मतलब कि उल्टी हो जाना, कुछ लोग पेट में दर्ध होना, ऐसे condition फिल करते हैं, कि जिसको abdominal pain करते हैं, फिर कुछ लोग heartburn, मतलब कि जो पेट में जलन होना, और dyspepsia मतलब कि जो अपच, कि कई बार ऐसा फिल करते हैं, कि खाना जो हो डाइजस्ट नहीं हुआ, ऐसी condition, कुछ cases में फिल होता है, तो ये बहुत ही common और rare side effect है, कुछ cases में तो ये side effects देखने को भी नहीं मिलती, तो ये उसके कुछ common या फिर very common side effect हम कह सकते हैं, उसकी warning खास समझ तो केरेग पिल टेबलेट को कौनसी condition में यूज नहीं करने हैं, तो पहली condition कि अगर आप pregnant है, या फिर आप pregnancy conceive करने का planning कर रहे हैं, या फिर आप breastfeeding के period में हैं, तो ये medication को जो है वो यूज नहीं करनी चाहिए, because अगर आप pregnant है तो pregnancy के अंदर इसके complications हो सकते हैं, तो ये खास द्यान रखे हो, या फिर आप pregnancy conceive करने का try कर रहे हैं, तो भी ये tablet को यूज नहीं करनी है, फिर आप समझे कि कोई blood thinning medications ले रहे हैं, कि खून को पतला करने वाली medications ले रहे हैं, जैसे कि aspirin वगरा ले रहे हैं, तो उसके साथ ये tablet को कभी भी यूज नहीं करें, फिर अगर आ allergic reactions हो जाते हैं, अगर आपने carry pill tablet यूज की और कोई allergic reactions आपके body के उपर develop हो रही है, तो तुरंत उसको लेना बन कर दे, और अगर आपको hypersensitity हो जाती है, किसी भी ingredient की, जो carry pill tablet में यूज की है, कि ऐसे allergic reactions डेवलाफ हो जाना, कि जैसे races वगरा हो जाना, सूजन वगरा आ जा बिकाज आपको उसकी allergy हो सकती है, तो जैसे हमने यहाँ पर सिखा carry pill tablet के बारे में, ऐसे सिखे, अलग-अलग medicines के basic use के बारे में, इनके dose side effect, warning and counter indications, एक साल तक, affordable price में, farmer rocks की अब उपर, सिखे, दवायों के बारे में, अलग-अलग बिमारियों, उनकी इलाज के बारे में, और access करें उनके related study material, ppt, pdf files and video lecture, तो यह number पर आप हमें whatsapp कर सकते है, 901631-2020 पर आप हमें whatsapp कर सकते है, या फिर link description box में मिल जाएगी, कि जो आप android app download कर पागे, app store से भी, iphone के लिए भी app download कर पागे, link description box में दे दी है, या फिर 901631-2020 पर आप हमें call या whatsapp कर सकते है, good luck and all the best. झाल